Hello students, welcome to this channel Nanak education point. My name is Heena takkar और आज हम class 12th का अकाउंटेंसी का चैप्टर नंबर 4 जो है चेंज इन पीएसआर उसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन करने जा रहे हैं। मैंने इससे पहले इस चैप्टर का एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर बेसिक्स कॉन्सेप्ट बताए थे मैंने sacrificing ratio और gaining ratio के बारे में, और उससे रिलेटेड दो क्वेश्चन कराए थे एक्सरसाइज के, फर्स्ट एंड सेकंड। अभी हम बात करने वाले हैं थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन के बारे में जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस दो क्वेश्चन करने के बाद आप बहुत सारे क्वेश्चन खुद कर पाएंगे, तो प्लीज़ ये वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, एंड तक देखें, अच्छे से कॉन्सेप्ट समझें। अगर आप ये कॉन्सेप्ट समझ गए तो आपको कोई सा भी क्वेश्चन आएगा बोर्ड में आप कर पाएंगे और आपके एडमिशन रिटायरमेंट में भी बिल्कुल दिक्कत खत्म हो जाएगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन को रीड करते हैं कि क्वेश्चन कहता क्या है। तो देखो, आई होप आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा है तो आप लोगों को मैं बता देती हूँ, मैं T.s Grewal फॉलो कर रही हूँ, 2020 वाला एडिशन है। बाकी आप, अ, कोई सा भी एडिशन फॉलो कर रहे हो आगे पीछे चलेगा, एक दो साल आगे या पीछे चलेगा, क्वेश्चन आगे पीछे होंगे, आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है X Y Z are sharing profit and losses in the ratio of five is to three is to two, यानी कि तीन पार्टनर्स हैं जो कि अपने प्रॉफिट एंड लॉसेस को शेयर कर रहे हैं five is to three is to two की रेशियो में। With effect from 1 April 2020, they decide to share profit and losses equally. यानी इसमें बात हो रही है कि ये लोग अपना जो प्रॉफिट है और जो लॉसेस है वो इक्वली बांटने वाले हैं 1 अप्रैल 2020 से। तो कैलकुलेट ईच पार्टनर गेन और सेक्रीफाइस, कि कौन सा पार्टनर जो है वो गेन कर रहा है और कौन सा पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा है due to the change in ratio. देखो बहुत सिंपल है, मैंने आप लोगों को सन फॉर्मूला बताया था, वही अप्लाई करना होता है। सन से मतलब होता है बेसिकली सेक्रीफाइसिंग का जो फॉर्मूला होता है ओल्ड माइनस न्यू रेशियो होता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को करना। सबसे पहले आप कोई सा भी क्वेश्चन करें, जब भी आप प्रैक्टिस भी कर रहे हो अभी से हैबिट बनाएं कि आप जो है क्वेश्चन के अंदर जो चीज़ गिवन होती है उसको पहले आप लिख लीजिए कि क्वेश्चन कह क्या रहा है। एक प्रॉपर समरी लिख लीजिए, शॉर्ट समरी कि क्या क्वेश्चन कह रहा है। जैसे एक्स वाई और जेड है, इनकी ओल्ड क्या है, ओल्ड शेयर क्या है इनका five is to three is to two है, ठीक है। अब हम लिख लेते हैं कि इनका न्यू रेशो क्या है। तो न्यू रेशो जो हुआ इनका one is to one is to one. इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि वन इज टू वन क्यों है, क्योंकि ये इक्वली बांटने वाले हैं तो वन इज टू वन ही होगा। उसके बाद बस क्या करना है, सन अप्लाई कर देना है, क्योंकि इसमें अगर हमारे को ये बताना है कि कौन सेक्रीफाइस कर रहा है कौन गेन कर रहा है, तो उसके लिए हमारे को जो है निकालना पड़ेगा। एस से मतलब है sacrificing ratio क्या होता है, ओल्ड माइनस न्यू होता है। और अगर आप गेनिंग निकाल रहे हैं तो आप यहाँ से उल्टा कर दीजिएगा, न्यू माइनस ओल्ड कर दीजिएगा, ठीक है। वैसे आप सन से याद रखेंगे तो दोनों फॉर्मूले इसी में कवर होते हैं, समझ गए। उसके बाद क्या करना है, यहाँ लिख लीजिए ओल्ड शेयर में से आपको जो है न्यू शेयर जो है माइनस करना है, ठीक है ना।
ऐसे। तो सबसे पहले यहाँ लिखेंगे एक्स, फिर वाई, फिर जेड, ठीक है। जैसे ही आप लिख लेंगे एक्स, वाई और जेड, इनके ओल्ड शेयर क्या है, तो देखो एक्स का ओल्ड क्या है। बहुत सारे बच्चे इसमें भी कंफ्यूज रहते हैं, मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपके बेसिक भी क्लियर नहीं है, क्योंकि मैं स्टार्टिंग के क्वेश्चन में बता रही हूँ, बाकी आप लोग जब करेंगे तो आपका हैबिट बन जाएगा और समझ भी आ जाएगा। तो देखो फाइव ये रहा, मतलब ओल्ड शेयर कैसे लिखेंगे, एक्स का फाइव तो हमने लिख लिया, बाकी के कैसे लिखेंगे अपॉन में जितने भी पार्टनर होते हैं उन सबके शेयर को प्लस करके नीचे आता है। तो फाइव प्लस थ्री कितना हुआ हमारा, एट हुआ, एट प्लस टू कितना हुआ, टेन हुआ, तो फाइव बाय टेन हो गया, ठीक है। माइनस कर देंगे न्यू शेयर, अभी एक्स का शेयर कितना है, वन हो गया, और फिर से वही तीनों पार्टनर का ऐड कर मिला के कितना हुआ, थ्री हुआ। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर है। ऐसे ही वाई का लिखेंगे और जेड का लिखेंगे, तो वाई का ओल्ड कितना हो जाएगा, वाई का ओल्ड हो जाएगा थ्री बाय टेन हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस उसके बाद वन बाय थ्री यहाँ पे सेम रहने वाला है, और ये कितना हो गया जेड का two by ten minus one by three. अगर आपको यहाँ पे जल्दी जल्दी करना है तो आप लोग पहले से ही यहाँ पे जो है नीचे टेन टेन लगा दीजिएगा और यहाँ पे थ्री थ्री लगा दीजिएगा, इससे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। चलो अब एलसीएम लेना शुरू करते हैं। तो मैं आपको एक एलसीएम बता देती हूँ किस तरीके से लिया जाता है। वैसे जिनको आता है बहुत ही अच्छी बात है, जिनको नहीं आता उनके लिए मैं बता रही हूँ, ठीक है। तो देखो टेन और थ्री का पहले हम लोग एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है। टेन और थ्री का एलसीएम जब भी इस तरीके से हम लोग लेंगे, या कोई सा भी नंबर है, जैसे कि ये टू के फाइव, टू फाइव ज़ा टेन हो गया, ठीक है, थ्री का थ्री एज इट इज़ हो गया, फिर फाइव से भेज दिया हमने, उसके बाद ये तो थ्री ऐसे ही रहा, उसके बाद थ्री से ये चला गया। जैसे नीचे वन वन आ गया हमारा एलसीएम सॉल्व अगर सबको मल्टीप्लाई कर दे तो कितना हो गया, टू फाइव ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा थर्टी, तो कितना आ गया थर्टी हमारा एलसीएम आ गया। तो अब यहाँ से ऐसे करते हैं ना कि टेन के लेवल में थर्टी कितने पे आता है, थ्री पे आता है, तो जितने पे भी वो नंबर आता है उसको आप साइड में लिख भी सकते हैं। अगर आपको नहीं आती हैं चीज़ें तो आप प्रैक्टिस करें साइड बाय साइड, फिर आपकी कैलकुलेशन स्पीड तेज होगी। तो टेन के टेबल में थर्टी कितने पे आता है, थ्री पे आता है, तो थ्री जो भी नंबर आया उसको ऊपर वाले नंबर से क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो फिफ्टीन आ गया, माइनस लिख दिया। फिर थ्री के टेबल में थर्टी कितने पे आता है, टेन पे आता है, फिर जो भी नंबर है उसको ऊपर वाले से मल्टीप्लाई। बेसिकली आपको करना क्या है, नीचे वाले नंबर को देखना है कि वो कितने से डिवाइड होता है, फिर जो भी नंबर आता है उसको ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करके लिख देना है, ठीक है। फिर आपको पता ही है ये कितना हो गया, सीधा सीधा आप लोगों का यहाँ पर फाइव हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस करते और ये थर्टी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऐसे ही वाई का निकालेंगे, इसका एलसीएम भी थर्टी है, इसका भी थर्टी है, पहले ही लिख दिया क्योंकि देखो टेन थ्री था, एक ही बार निकालना है, बार बार निकालने की ज़रूरत नहीं है। फिर फिर से वही करेंगे हम लोग यहाँ पर, ठीक है। टेन के टेबल में थर्टी कितने पे जाता है, थ्री पे, ठीक है। तो थ्री थ्री से कितना हो गया, नाइन हो गया, माइनस थ्री के टेबल में थर्टी कितने पे जाएगा, बेसिकली टेन पे जाएगा, तो टेन लिख दिया यहाँ पे। देखो अब ये छोटे में से बड़ा जा रहा है तो हम लोगों का यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस वन बाय थर्टी आ जाएगा। दैट मीन्स गेन है। जब भी हमारा sacrificing ratio हम निकालते हैं और वो नेगेटिव में आता है, दैट मीन्स वो हमारा गेन होता है। ये चीज़ मैंने आपको बताई थी बेसिक वाली वीडियो में। अब फिर से वही करेंगे, ये तो आप समझ ही गए होंगे। तो यहाँ पे सिक्स अपॉन टेन आ जाएगा, जो कि हम सॉल्व करके माइनस फोर अपॉन थर्टी आ जाएगा। तो ये भी माइनस में आ रहा है तो ये भी हमारा गेन हो गया। तो ये गेन है और ये हमारा सेक्रीफाइस है। तो बेसिकली आप देख सकते हैं यहाँ पे एक चेक करने का तरीका ये भी होता है कि जैसे गेन कितना हो रहा है, फोर प्लस वन फाइव हो रहा है, और सेक्रीफाइस कौन कर रहा है यहाँ पे, एक्स कर रहा है, और वाई और जेड गेन कर रहे हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं gain of Y and Z equal to sacrifice of X, मतलब जितना एक्स ने सेक्रीफाइस किया है वाई और जेड ने जितना गेन किया वो दोनों ही बराबर हैं। आई होप आपको क्लियर है यहाँ तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ हम लोग देखते हैं कि क्वेश्चन फोर क्या कहता है, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है A B C are partner sharing profit and losses in the ratio of five is to four is to one, यानी तीन पार्टनर्स हैं इसके अंदर ए बी सी, और वो अपना प्रॉफिट एंड लॉसेस कैसे शेयर कर रहे हैं, five is to four is to one की रेशो में। तो हमें कैलकुलेट करना है new profit sharing ratio and sacrificing ratio and gaining ratio in each of the following cases. यानी कि अब हमारे को एक नहीं दो दो चीजें निकालनी है। पहले तो हम ये निकाल रहे थे कि कौन पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहा है कौन गेन, ये तो इस क्वेश्चन में भी निकालना है, लेकिन इसमें साथ ही साथ हमारे को क्या निकालना है, न्यू profit sharing ratio भी निकालनी है कि पार्टनर की नई वाली profit sharing ratio क्या है। तो बहुत ही सिंपल है, चलो फटाफट से देखते हैं। केस नंबर जो हमारा वन है वो भी हम साथ ही साथ पढ़ लेते हैं। केस नंबर वन क्या कह रहा है, as per new agreement C acquires one fifth share from A, यानी कि इसमें बताया गया है कि वन फिफ्थ शेयर जो है वो जो किससे लिया जा रहा है, ए से लिया जा रहा है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि केस नंबर वन के अकॉर्डिंग अगर हम क्वेश्चन करें तो सबसे पहले तो हम ये लिख लेते हैं कि क्या क्या हमें गिवन है। तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पार्टनर का लिख लिया ए बी और सी, और उनकी profit sharing ratio ओल्ड वाली कितनी थी, five is to four is to one था, वो लिख लिया। अब केस वन के अकॉर्डिंग यहाँ लिखते हैं, ये केसेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपकी क्वेश्चन कराने में मदद करेंगे। तो केस वन के अकॉर्डिंग जो है सी एक्वायर्स जो है, C acquires one fifth from A, ठीक है। तो ए से वन फिफ्थ ले रहा है, एक्वायर्स मतलब ले रहा है, ठीक है। तो बात सिर्फ और सिर्फ सिंपल सी यही है कि इसको कैसे निकालें। तो देखो ए का न्यू शेयर, न्यू शेयर कैसे निकालेंगे? तो ए का न्यू शेयर निकालने के लिए सबसे पहले ए का ओल्ड शेयर लिखेंगे, ठीक है, जिसमें से हम लिखेंगे ए एक्वायर्स शेयर, ठीक है, सॉरी सी जो है वो ए से कितना एक्वायर कर रहा है वो लिखेंगे, ठीक है। तो ए का न्यू शेयर निकालने के लिए हम लोगों का ओल्ड कितना है, ओल्ड है ए का ओल्ड कितना है, फाइव बाय टेन है, क्योंकि देख सकते हो five plus four nine, nine plus one ten हो गया, तो फाइव बाय टेन हो गया, माइनस करेंगे सी एक्वायर शेयर, और सी एक्वायर कितना कर रहा है ए से, तो वो कर रहा है वन फिफ्थ, ठीक है। तो ए का न्यू निकालने के लिए जो उसका पुराना शेयर था उसमें से अगर ए जो अपना शेयर दे रहा है अगर उसको हटा दें तो ही तो पता चलेगा ना कि ए का न्यू शेयर एक्चुअल में कितना है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे माइनस कर रहे हैं उसका न्यू शेयर निकालने के लिए कि जितना उसका पुराना था उसमें से ए दे रहा है, तो हमें पता चल जाएगा कि ए का न्यू शेयर, यहाँ पे आप लोग सेम भी ऐसे लिख दीजिएगा। तो यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं, हमारा एलसीएम जो बेसिकली आ रहा है वो है टेन। इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव माइनस टू हो जाएगा, that is equal to three upon ten हो गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद बी का जो न्यू शेयर है वो सेम ही रहेगा, क्योंकि केस वन में ऐसा कुछ भी नहीं बोला, सिर्फ वो ए से ही ले रहा है, तो बी का जो न्यू शेयर है वो सेम रहने वाला है, तो इसको हम एज इट इज वैसे ही रहने देंगे, फोर बाय टेन ही रहने देंगे। उसके बाद हम लोग निकालेंगे सी का न्यू शेयर, ठीक है ना। अब सी का क्यों निकाल रहे हैं भाई, इसलिए निकाल रहे हैं उसका ओल्ड और जितना उसने एक्वायर करा है दोनों को जोड़ेंगे तभी तो पता चलेगा ना कि उसका न्यू शेयर क्या है, क्योंकि ये तो अपना दे रहा था और सी को मिल रहा है, तो न्यू शेयर में कुछ जुड़ेगा, इसीलिए हम लोग यहाँ पे लिख रहे हैं। तो इसका एक फॉर्मूला है old share plus acquire share, कि उसने एक्वायर कितना किया है, ठीक है ना, जो कि अभी वन फिफ्थ था, ठीक है ना। यहाँ तक आई होप आपको क्लियर हो रही होंगी सारी की सारी चीजें। अब हम लिखते हैं ओल्ड शेयर कितना था, वन बाय टेन था, हमने लिख दिया one by ten. Acquire share कितना था, वन बाय फाइव था, तो एलसीएम वही सॉल्व करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, one plus two is equal to हमारा थ्री बाय टेन है। आई होप आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो अब हमारी न्यू शेयर क्या आ रहा है, न्यू शेयर, तो हमारा न्यू शेयर क्या आ रहा है वो देखते हैं। देखो सबसे पहले ए का न्यू शेयर आ रहा था थ्री बाय टेन और बी का हमारा सेम ही है जो कि मैं यहाँ लिख देती हूँ फोर बाय टेन, एंड सी का कितना आ रहा है थ्री बाय टेन, ठीक है ना। तो अब देखो थ्री फोर एंड थ्री, नीचे तो सब बराबर ही है तो इसको बैलेंस करने की ज़रूरत नहीं होती है। बैलेंस तब करना होता है जब तीनों ही जो भी पार्टनर का लिखते हैं और नीचे एक की जगह टेन हो या कोई दूसरा नंबर हो और वो मैच ना करो। अब तीनों में ही टेन टेन है तो हम लिख सकते हैं three is to four is to three. तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये न्यू रेशो हो जाएगी। आई होप आपको केस नंबर वन अच्छे से क्लियर होगा। अगर नहीं समझ आया तो दो तीन बार देख लेना, अच्छे से समझ आ जाएगा। नेक्स्ट केस की तरफ चलते हैं, केस नंबर टू की तरफ। केस टू, ठीक है। अब देखते हैं केस नंबर टू क्या कहता है। केस नंबर टू कहता है as per new agreement C acquires one fifth share equally from A and B. अब हमारा केस जो है वो चेंज होता जाएगा, यानी कि अब वो बोल रहा है कि सी एक्वायर तो कर रहा है वन फिफ्थ शेयर, लेकिन ए और बी से बराबर ले रहा है, ठीक है, यानी इससे भी ले रहा है, ए से भी ले रहा है, बी से भी ले रहा है, मिलके वन फिफ्थ ले रहा है। तो इस क्वेश्चन को किस तरीके से किया जाने वाला है, तो देखो भाई, सबसे पहले बात आती है यहाँ पे केस नंबर टू की, कि हम यहाँ पे लिख लेंगे कि ओल्ड शेयर क्या था। ओल्ड शेयर आपको पता ही है तीनों पार्टनर का कितना था, ठीक है ना, वो दूसरे पेज पे था, बट आप लोगों को बुक भी सामने होगी, मैं मान के चल रही हूँ five is to four is to one ही है। और सी जो है वो एक्वायर कर रहा है, पहले ये चीजें लिख रहे रहे हम लोग, acquires one fifth, one fifth share from A and B equally, ठीक है। अभी ये स्टार्टिंग के क्वेश्चंस है इसलिए मैं पूरी पूरी स्टेटमेंट लिख रही हूँ, आप लोग जब करें तो स्टार्टिंग में लिखिएगा, बाद में तो आपको हैबिट हो जाएगी कैसे करना है। तो देखो ए का पहले हम लोग सेक्रीफाइस निकाल लेते हैं कि सेक्रीफाइस कर कितना रहा है। जी बिल्कुल सेक्रीफाइस कर रहा है, कुछ बच्चों को डाउट होगा मैम ए सेक्रीफाइस क्यों कर रहा है। देखो क्वेश्चन में ऑलरेडी बता दिया गया है कि सी जो है वो ले रहा है ए से भी और बी से भी, तो उनका जो शेयर है वो कम हो रहा है ना, ठीक है ना, तो वो सेक्रीफाइस कर रहा है, ठीक है ना। तो ए का निकालने के लिए देखो उसने कितना बोला था, अभी मैंने आपको बताया यहाँ पे वन फिफ्थ ले रहा है इक्वली, ठीक है ना, तो वन फिफ्थ लिख देंगे पहले, और इक्वली के लिए दो पार्टनर तो आधा, ठीक है ना, वन बाय टू कर देंगे। तो इस तरीके से करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये वन अपॉइंट टेन आ जाएगा। ओके, उसके बाद आता है हम लोगों को निकालना है बी सेक्रीफाइस। बी का सेक्रीफाइस कैसे निकलेगा, वो भी इसी तरीके से निकलेगा क्योंकि वो दोनों से ही बराबर ले रहा है, वन फिफ्थ का जो है वन फिफ्थ ले रहा है बराबर में इक्वली, तो वन बाय टेन बी का भी सेक्रीफाइस। अब हमें निकालना है सी का शेयर निकालना है कि कितना वन फिफ्थ ले रहा है वो तो, ठीक है। अब हमें निकालना है, जब हमने ये निकाल लिया कि कौन कितना सेक्रीफाइस कर रहा है, ए का सेक्रीफाइस निकल गया, बी का निकल गया, सी का तो न्यू शेयर है ये, तो अब हमें निकालना है कि न्यू रेशो क्या है, कि जब ए और बी ने सेक्रीफाइस कर ही दिया है तो न्यू रेशो भी पता करना जरूरी है कि ए को अब कितना बचा। तो ए का न्यू रेशो निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, ओल्ड शेयर में से ए के सेक्रीफाइस शेयर को माइनस कर देंगे, ठीक है। मैंने शॉर्ट में लिख रही हूँ, ए का जो है सेक्रीफाइस शेयर को माइनस करेंगे। तो देखो ये तो एज इट इज मैंने लिख दिया यहाँ पर। ओल्ड शेयर कितना था ए का, आप लोगों को पता ही है फाइव बाई टेन था, ऊपर आप देख सकते हैं। माइनस कर देंगे ए का शेयर जो उसने सेक्रीफाइस किया था, तो देखो ये किया था ना वन अपॉन टेन लिख दिया यहाँ पर, तो कितना हो जाएगा ये जब हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो जैसे ही हम इसको सॉल्व कर देंगे तो आपको पता ही है टेन टेन है, तो यहाँ पे जो कितना आ जाएगा आपको पता ही है, डायरेक्ट आप माइनस कर सकते हैं, तो आपका फोर बाय टेन जो है वो आ जाएगा। आई होप आपको क्लियर है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं बी के न्यू शेयर पे, न्यू रेशो पे। तो वो भी सेम फॉर्मूला है, ओल्ड शेयर में से बी के जो शेयर है उसमें से सेक्रीफाइसिंग शेयर को हटा देना है। तो देखो ओल्ड कितना था बी का, फोर बाय टेन था, जिसमें से बी का जो सेक्रीफाइस शेयर कितना था वन बाय टेन था, तो वन बाय टेन हटा देंगे तो थ्री बाय टेन आ जाता है, ठीक है। ऐसे ही हमारा निकल गया बी का। अब जो है मैं यहाँ पे कर देती हूँ, नहीं तो पीछे आप लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है, थोड़ा स्पेस कम है तो यहाँ कर देती हूँ, एरो बना दिया है, ठीक है, इस तरीके से। तो ए का भी न्यू निकल गया और बी का भी निकल गया, ठीक है। अब सी का देख लेते हैं फटाफट से, सी का न्यू रेशो क्या रहने वाला है जी। ओल्ड शेयर था उसका, जो ओल्ड शेयर में एक्वायर शेयर भी जोड़ना पड़ेगा ना कि उसने जितना लिया है, तो बहुत सिंपल है। सी का ओल्ड शेयर कितना था, वन बाय टेन था, ठीक है, और एक्वायर शेयर कितना है, मतलब सी ने दोनों से मिलकर कितना लिया था, वन फिफ्थ लिया है। तो वही एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, वही आ जाएगा one plus two is equal to three upon ten. तो यानी कि ये ए का है न्यू रेशो, ये बी का है और ये सी का है। अब इसको इस तरीके से लिख लेंगे कि ए बी और सी कितना कितना है, फोर बाय टेन है, थ्री बाय टेन है, थ्री बाय टेन है। देखो नीचे नीचे सब बराबर है, दैट मीन्स हम इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं four is to three is to three. This is the answer. I hope आपको क्लियर है। नेक्स्ट केस की तरफ मूव करते हैं।
केस नंबर थ्री देखिए, केस नंबर थ्री बोलता है as per new agreement A B C will share future profit and losses equally, यानी कि अब न्यू एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग जो है तीनों पार्टनर जो हैं वो फ्यूचर प्रॉफिट जो और लॉसेस जो हैं वो इक्वल बांटने वाले हैं। जी ये तो हमने आ, बहुत ही आसान है, ये तो आप खुद भी ट्राई कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को करवा रही हूँ सारे के सारे केसेस, क्योंकि इससे आपकी इलस्ट्रेशंस भी हो जाएंगी। लेकिन आप तीन तीन बार चार चार बार प्रैक्टिस करें तो ही आपका अकाउंट स्टेप्स पे आएगा और आप पेपर में कर पाएंगे। तो केस नंबर थ्री के अकॉर्डिंग सबसे पहले वही आ जाता है कि हमारा ओल्ड रेशो क्या है, जो सबसे पहले आपको क्वेश्चन के अंदर लिखना है summary. A is to B is to C लिख देंगे, ठीक है, कितना है five is to four is to one है, और न्यू एक्चुअली यहाँ लिख दीजिए न्यू रेशो कितना है, न्यू रेशो है वन इज टू वन, क्योंकि ये लोग फ्यूचर में बांटने वाले हैं बराबर में, तो सिचुएशन यही है, तो मैंने लिख भी दिया वही। फिर से वही आपको क्या करना है, अप्लाई कर देना है सन। सन क्या है जी, सेक्रीफाइसिंग में से का फॉर्मूला है ओल्ड माइनस न्यू शेयर। तो देखो सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला ओल्ड माइनस न्यू, तो अब निकालना शुरू करते हैं, ए का शेयर, बी का शेयर और सी का शेयर इक्वल टू डाल दें तीनों में, ठीक है। उसके बाद लिखना शुरू करते हैं ओल्ड क्या है ए का, तो फाइव बाई टेन है, माइनस न्यू कितना है वन बाई थ्री है, बी का ओल्ड कितना है फोर बाई टेन है, और न्यू कितना है वन बाई थ्री है, सी का ओल्ड क्या है वन बाई टेन है, माइनस वन बाई थ्री, ठीक है ना। हम्म, तो ये कितना हो गया टेन और थ्री का एलसीएम अभी करा था मैंने पीछे थर्टी है, ठीक है, फिफ्टीन माइनस टेन हो जाएगा, ये आ जाएगा फाइव बाई थर्टी, ठीक है ना। उसके बाद आता है हम लोगों का थर्टी एज इट इज़ है, तो कितना हो जाएगा यही एलसीएम, तो ये हमारा हो जाएगा twelve minus ten is equal to two upon thirty. फिर से थर्टी एलसीएम है, थ्री माइनस टेन करेंगे तो माइनस सेवन अपॉन थर्टी आ रहा है, क्योंकि आपको पता ही है माइनस में क्यों आ रहा है, क्योंकि छोटे में से आप बड़ा माइनस करो बड़े का साइन लगता है। ये सब मैथ्स के छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं, या मैं मान के चल रही हूँ आपको आते होंगे, नहीं आते तो आप लोग बेझिझक मुझे कमेंट किए कर, कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगी। तो ये जो है ये हमारा सेक्रीफाइस है, क्योंकि पॉजिटिव ही है, ये भी हमारा पॉजिटिव है, सेक्रीफाइस है। जो नेगेटिव में सेक्रीफाइसिंग आता है वो आपको पता है क्या होता है, गेन होता है, यानी सी ने जो है वो गेन किया है। आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो रहा होगा। अब हम चलते हैं अपने केस नंबर फोर की तरफ। केस नंबर फोर, केस नंबर फोर कहता है as per new agreement C acquire one tenth share of A and one by two share of B. यानी कि अब ये नया एग्रीमेंट में ये बताया जा रहा है कि सी एक्वायर कर रहा है, उसको मिल रहा है वन टेंथ शेयर ए से मिल रहा है, ठीक है, यानी कि ए के शेयर का वन टेंथ मिल रहा है और बी के शेयर का वन हाफ मिल रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से मिल रहा है शेयर। तो अब जो है यहाँ पे करना क्या है, देखो बेसिकली ऑफ है यहाँ पर, और हमें ये चीज पहले से ही पता है कि ऑफ के लिए क्या करते हैं और आ, हमारा फ्रॉम के लिए क्या करते हैं। फ्रॉम में हम लोग ये समझ पा रहे थे कि फ्रॉम में जो होता है बेसिकली, केस नंबर फोर पढ़ते हैं जो कि हमारा लास्ट है। उसके बाद ये जितने भी सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग शेयर के क्वेश्चंस हैं वो यहीं पे कंप्लीट होते हैं। इससे आपके इलस्ट्रेशन हंड्रेड परसेंट हो जाएँगी। अगर आपको इलस्ट्रेशन में डाउट होता है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूँगी। तो केस नंबर फोर हम फटाफट पढ़ते हैं। As per new agreement C acquires one tenth share of A and half share of B. यानी कि कहने का मतलब है कि सी एक्वायर कर रहा है, ले रहा है one tenth share of A, यानी कि अब यहाँ पे फ्रॉम नहीं है, अब शेयर ऑफ है, यानी कि फ्रॉम और ऑफ इन दोनों के डिफरेंस को अगर आप समझ जाते हो तो आपके क्वेश्चन में कभी भी गलती नहीं होगी। तो फटाफट से एक नोट लिखिए जो कि आपको पता होना ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो आप N O T E note करके ये चीज जो है अच्छे से लिखें ताकि आपके हर एक क्वेश्चन आसानी से हो पाए। तो देखो जब भी क्वेश्चन हमारा फ्रॉम का होगा, फ्रॉम का, तो फ्रॉम का मतलब होता है शेयर से, फ्रॉम का मतलब है से, ठीक है। जैसे कि हमने क्वेश्चन अभी सॉल्व भी किए हैं कि वो अपने प्रॉफिट, प्रॉफिट में से दे रहा है, ठीक है ना। बेसिकली कि प्रॉफिट इतना, प्रॉफिट में से इतना हिस्सा उसको दिया जा रहा है, ठीक है। तो वो होता है फ्रॉम, और फ्रॉम के केस में हम लोग क्या करते हैं, माइनस करते हैं। इतनी चीज आपको याद रखनी है। उसके बाद दूसरी चीज आप जो अभी करने वाले हैं वो है ऑफ। ऑफ के केस में आप लोगों को याद रखना होता है कि ऑफ का मतलब होता है का, यानी शेयर का, शेयर का हिस्सा दे रहा है। जैसे अभी हम क्वेश्चन हमने पढ़ा उसमें था one ten share of A, यानी कि वो अपने शेयर का वन टेंथ शेयर दे रहा है या वन फिफ्थ शेयर दे रहा है। तो इस तरीके से होता है। ऑफ का मतलब होता है का, शेयर का दे रहा है, ठीक है। उस केस में हमें सबसे पहले मल्टीप्लाई करना होता है, उसके बाद माइनस करना होता है। देखो मल्टीप्लाई कब करते हैं, जब हमारे को क्या निकालना होता है, sacrificing ratio, और उसके बाद जब न्यू रेशियो निकालना होता है तो माइनस करते हैं। बस इतनी सी चीज आप लोगों को याद रखनी है जो कि आपके बहुत ज्यादा काम आने वाली है। अगर आपको डाउट हो तो आप कमेंट तो करेंगे ही, ठीक है। तो जल्दी से इसका केस नंबर फोर का यहाँ पे हम लोग समरी, समरी जो है वो लिख लेते हैं, क्या कह रहा है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे हम समरी लिखना स्टार्ट करें। ओल्ड रेशियो, Is equal to A is to B is to C. A का सेक्रीफाइस टू सी कि ए कितना सेक्रीफाइस कर रहा है। तो देखो फाइव बाय टेन तो ओल्ड ही था, ठीक है ना, इसका ए का ओल्ड था और वन टेंथ जो शेयर जो है वो अपना दे रहा है, तो कितना हो गया फाइव अपॉन हंड्रेड हो गया। इसको कट करेंगे तो वो वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा, फाइव से ही कैंसिल आउट हो रहा है। उसके बाद हम निकालेंगे बी का सेक्रीफाइस टू सी की बी कितना कर रहा है, तो पहले बी का ओल्ड लिख लीजिए, फिर जितना वो दे रहा है, तो कितना हो गया फोर अपॉन ट्वेंटी, क्योंकि हाफ की बात हुई थी तो वही लिख दिया, ठीक है ना। तो कितना आ गया फोर अपॉन ट्वेंटी आ गया, और ये कितना आ रहा है वन बाय ट्वेंटी। अब निकालते हैं सी का गेन, क्योंकि उसने तो गेन किया ही है, इससे भी लिया इससे भी लिया, दोनों को जोड़ देंगे तो वही उसका गेन है। तो वन बाय जो यहाँ लिखेंगे हम लोग twenty plus four upon twenty, यहाँ तक आपको क्लियर हो रहा होगा। एंड ये आ जाएगा हमारा फाइव बाय ट्वेंटी। तो सी का गेन जो हमारा यहाँ पे निकल चुका है। चलो उसके बाद निकालते हैं न्यू रेशो, ठीक है ना। न्यू रेशो तो निकालना है ही है, न्यू रेशो। तो ए का न्यू निकालने के लिए क्या किया जाए, तो ए का न्यू शेयर निकालने के लिए ओल्ड लिख लो पहले। ओल्ड कितना था ए का फाइव बाई टेन है, जिसमें से उसने सेक्रीफाइस कितना किया था वन अपॉन ट्वेंटी। एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा ten minus one is equal to nine upon twenty. ऐसे ही हम लोग क्या करेंगे, बी का, बी का निकालेंगे, बी का न्यू शेयर, ठीक है ना। तो बी का ओल्ड कितना था फोर बाय टेन था, अभी कितना दिया उसने फोर अपॉन ट्वेंटी दिया, वही एलसीएम लेंगे ट्वेंटी एट माइनस फोर करेंगे तो फोर अपॉन ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। तो सी का देख लेते हैं फटाफट से। अब सी का बेसिकली सी का न्यू रेशियो देखो, ओल्ड कितना था सी का वन अपॉन टेन था, और अभी हमने समझा कि हमारा कितना आ रहा था, आ, मतलब ए का और बी का मिला के उस, आ, कितना मिला है, तो वो मिला है आ, सी को फाइव बाय ट्वेंटी। तो फिर से वही एलसीएम ट्वेंटी, और ये कितना हो गया two plus five is equal to seven upon twenty. अब तीनों का रेशो क्या है, यानी कि न्यू रेशो क्या आ जाएगा nine is to four is to seven. This is the answer. I hope आपको सारी की सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। नेक्स्ट हम वीडियो के अंदर अकाउंटिंग ऑफ गुडविल के बेसिक्स देखने वाले हैं और उनके क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। सो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक करें और कमेंट करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.